डियर सब्सक्राइबर, तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड आज हम बात करने वाले हैं फ्रेंड बहुत अच्छे वैकेंसी के बारे में फ्रेंड, जो रेलवे की तरफ से फ्रेंड वैकेंसी निकल के आया हुआ है आरपीएफ का। तो आज हम फ्रेंड उसी का नोटिफिकेशन को लेकर के बात करने वाले हैं। जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, railway RPF constable और सब इंस्पेक्टर को वैकेंसी को लेकर के फ्रेंड जो यहाँ पे रिक्वायरमेंट 2024 निकल के आया हुआ है। पोस्ट नेम फ्रेंड इसमें आपको दो तरह का देखने के लिए मिलता है, कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर को लेकर के, जो कि फ्रेंड काफ़ी अच्छी खासी फ्रेंड पोस्ट पे वैकेंसी फ्रेंड आ चुका है। यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट जो कि रेलवे के लिए वैकेंसी का इंतजार कर रहे थे, तो फाइनली फ्रेंड आप सभी का जो इंतजार खत्म हो चुका है और वैकेंसी का अपडेट फ्रेंड यहाँ पे आ चुका है। तो कब से फ्रेंड स्टार्ट होने वाला है, क्या फ्रेंड इसमें गाइडलाइंस है, तो आज मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूँ, नोटिफिकेशन के ऊपर भी मतलब बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड देख सकते हैं आरपीएफ की तरफ से फ्रेंड ये वैकेंसी है, जो रेलवे का वैकेंसी होता है आरपीएफ का। कांस्टेबल पोस्ट पे वैकेंसी है और सब इंस्पेक्टर पोस्ट पे फ्रेंड आपको वैकेंसी, दो पोस्ट पे आपको वैकेंसी देखने के लिए यहाँ पे फ्रेंड मिलता है। इसका जो फ्रेंड स्टार्टिंग डेट रखा गया है वो जनवरी 24 में आपको फ्रेंड देखने के लिए मिलेगा। अभी फ्रेंड जो कि डेट क्लियर नहीं किया गया है, क्योंकि इस पे फ्रेंड नोटिफिकेशन के ऊपर में अभी भी काम चल रहा है, तो जिसकी वजह से अभी तक यहाँ पे डेट को क्लियर नहीं किया गया है। जो पोस्ट को लेकर के फ्रेंड वो हो सकता है आपका जो कि इंक्रीज भी किया जा सकता है, जो भी फाइनली पोस्ट अभी जो दिखा रहा है तो उसके अकॉर्डिंग फ्रेंड हो सकता है कि आपको ज्यादा भी देखने के लिए मिल सकता है या फिर उतना ही पोस्ट आपका रहने वाला है जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ आगे। तो जनवरी 24 फ्रेंड आपका स्टार्टिंग डेट रहने वाला है। आपको हो सकता है कि फर्स्ट वीक या तो लास्ट वीक तक जो कि मतलब आपका जो जनवरी लास्ट तक में आपको जो है कि एग्जाम फॉर्म भरने का डेट आपको देखने के लिए मिल जाए। और जो आपका फरवरी है फ्रेंड, फरवरी 24 में आपको फ्रेंड जो है कि लास्ट डेट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। पेमेंट वगैरह भी आपका जो कि सेम डेट रहने वाला है, जो आपका लास्ट डेट होगा वही पेमेंट का लास्ट डेट होगा। एग्जाम डेट भी आपको जल्दी ही देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि अभी के टाइम में जितने भी एग्जाम हो रहे हैं तो काफी सारे एग्जाम को टाइम पे ही कंडक्ट किया जा रहा है, लेट नहीं किया जा रहा है सेशन को, जो कि आपका फॉर्म फिलअप होते ही एक महीने के बाद आपका एग्जाम भी फ्रेंड शुरू कर दिया जाता है। तो ये चीज को आपको फ्रेंड ध्यान में रखना है। और अभी देखेंगे अगर फीस की बात करें तो ये भी फ्रेंड आपका यहाँ पे क्लियर नहीं किया गया, जनरल को लेकर के, ओबीसी को लेकर के किसी भी तरह का यहाँ पे फीस अमाउंट भी अभी तक क्लियर नहीं किया गया, चाहे वो एससी एसटी का हो या एक्स सर्विसमैन हो या फिर फीमेल कैंडिडेट का। आप एक चीज ध्यान रखेंगे, चाहे वो जनरल कैंडिडेट, चाहे वो जनरल कैंडिडेट रहे या फिर ओबीसी से रहे या एससी एसटी से या फिर एक्स सर्विसमैन, अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपका कोई भी कैटेगरी अगर आता है जनरल, ओबीसी, एससी एसटी, आपका फ्रेंड सेम ही चार्ज रहेगा, याद रखेंगे आप। मतलब कि आपका जो भी कैटेगरी पर जो चार्ज है वो सिर्फ बॉयज के लिए होगा, बाकी फीमेल का आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं तो आपको सभी कैटेगरी का फीमेल कैंडिडेट का सेम ही एक ही चार्ज देखने के लिए मिलेगा। तो ये फ्रेंड इसका नोटिफिकेशन है। जॉब लोकेशन जो फ्रेंड आप देख सकते हैं ऑल ओवर इंडिया आपको फ्रेंड आपका लोकेशन रहने वाला है। आप कहीं से भी आते हैं कोई भी स्टेट से इजीली फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, एनी लोकेशन इन इंडिया। तो मतलब फ्रेंड ये ऑल ओवर इंडिया के लिए वैकेंसी है, आप कहीं से भी आएंगे आप इजीली फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मिनिमम एज जो फ्रेंड आपको चाहिए वो 18 साल चाहिए और मैक्सिमम आपका जो है कि 25 साल तक चाहिए पोस्ट वाइज। इसमें फ्रेंड जो होता क्या है कि आपका जैसे पोस्ट वाइज भी, जैसे आपका सब इंस्पेक्टर को लेकर के हो गया और आपका कांस्टेबल हो गया, तो आपका जो कि कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर में अलग अलग आपको देखने के लिए मिलेगा पोस्ट वाइज आपको एज लिमिट। तो ये चीज को फ्रेंड ध्यान में रखना है। बाकी एससी एसटी कैंडिडेट या फीमेल कैंडिडेट अगर आते हैं या एक्स सर्विसमैन आते हैं तो उसके लिए जो फ्रेंड आपका जो एज में छूट आपको वो भी फ्रेंड रहने वाला है 5 साल, 3 साल या 10 साल का। तो ये चीज को फ्रेंड ध्यान में रखना है। और फ्रेंड टोटल पोस्ट की अगर बात करें तो यहाँ पे फ्रेंड आपको देखने के लिए मिलता है बाईस पोस्ट यानी कि फ्रेंड इसमें ऑल ओवर इंडिया में आपको टोटल बाईस पोस्ट फ्रेंड देखने के लिए मिलता है आरपीएफ वैकेंसी में, जो कि फ्रेंड काफी अच्छी पोस्ट है, आपको देखने के लिए मिलता है। तो आपको फ्रेंड एक ही पोस्ट पे फाइट करना है, तो इसलिए आपको फ्रेंड अच्छे से तैयारी करना है और अच्छे से आपको फ्रेंड प्रिपेयर करना है एग्जाम को लेकर के। बाईस पोस्ट है इसमें टोटल दिया हुआ फ्रेंड। हो सकता है कि ये फ्रेंड इंक्रीज भी हो सकता है या फिर नहीं भी, ये फाइनल पोस्ट आपको देखने के लिए मिल सकता है। जब फ्रेंड आप यहाँ पे पोस्ट वाइज आप डिटेल्स को चेक करेंगे तो देखने के लिए फ्रेंड मिलेगा, जैसे बाईस को लेकर के फ्रेंड पोस्ट यहाँ पे दिया गया है, जो कि कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स बांटा गया है। सब इंस्पेक्टर में आपको फ्रेंड दो सौ पचास पोस्ट आपको देखने के लिए मिलता है और कांस्टेबल को लेकर के फ्रेंड यहाँ पे दो हज़ार पोस्ट है। तो फ्रेंड आप जैसा मैंने आपको पहले भी बताया फ्रेंड कि आपको कैटेगरी वाइज आपको जो कि पोस्ट वाइज अलग अलग आपको सीट देखने के लिए मिलेगा। तो जो सब इंस्पेक्टर को लेकर के है उसमें ढाई सौ देखने के लिए मिल रहा है पोस्ट, और कांस्टेबल को लेकर के फ्रेंड यहाँ पे ज्यादा पोस्ट दिया गया दो हज़ार। तो ये फ्रेंड इसका जो कि सिस्टम है। इसमें जो फ्रेंड आपका सैलरी रहने वाला है इसके रूल्स के अकॉर्डिंग फ्रेंड आपको सैलरी देखने के लिए मिलेगा, जो फ्रेंड इसका ग्रेड होता है। और वहीं पे फ्रेंड बात करें इसमें क्वालिफिकेशन की, तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं किस पोस्ट को लेकर के कितना क्वालिफिकेशन आपको चाहिए फॉर्म फिलअप करने के लिए। यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन अगर आप देखेंगे सब इंस्पेक्टर को लेकर के फ्रेंड जो यहाँ पे क्वालिफिकेशन चाहिए कैंडिडेट का बैचलर डिग्री फ्रेंड चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन पास आउट हैं किसी भी सब्जेक्ट किसी भी यूनिवर्सिटी से जो इंडिया के अंदर का होना चाहिए फ्रेंड, तो आप इजीली फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं बैचलर डिग्री अगर आपका पास आउट है। ये फ्रेंड सब इंस्पेक्टर को लेकर के क्वालिफिकेशन चाहिए, आपको फ्रेंड ध्यान में रखना है। और वहीं भी फ्रेंड अगर कांस्टेबल वाले पोस्ट पे अगर फॉर्म को फिलअप करना चाहते हो तो इसमें फ्रेंड आपका जो क्वालिफिकेशन है आपका टेंथ और जो कि स्लैश हाई स्कूल एग्जामिनेशन होना चाहिए। मतलब आप अगर इंटर पास आउट हैं, टेन प्लस टू आपका जो है कि पास आउट है, तो इजीली आप कांस्टेबल को लेकर के फॉर्म को भर सकते हैं टेन प्लस टू कैंडिडेट। तो ये फ्रेंड इसका जो कि क्वालिफिकेशन है दो तरह का, जो कि सब इंस्पेक्टर को लेकर के ग्रेजुएशन चाहिए आपका बैचलर डिग्री, और कांस्टेबल को लेकर के आपका जो कि टेन प्लस टू चाहिए। जो कोई भी सब्जेक्ट या किसी भी यूनिवर्सिटी से इंडिया के अंदर से अगर आपने पास आउट कर लिया तो आप इजीली फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। आपका फ्रेंड जो कि ऑनलाइन या तो ऑफलाइन एग्जाम मोड आपको देखने के लिए मिलेगा, जो सिलेक्शन इसका प्रोसेस होने वाला है। पीएचडी फ्रेंड आपका होगा, पीईटी होगा, उसके बाद ही फ्रेंड आपका जो कि फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा, तब जाकर फ्रेंड आपका सिलेक्शन होगा। बाकी का फ्रेंड डिटेल्स के लिए जो कि मैं एक बार आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपना जो कि नोटिफिकेशन को जरूर चेक करेंगे। इस तरह से फ्रेंड आपको नोटिफिकेशन का लिंक आपको देखने के लिए मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आ जाएंगे। जो फ्रेंड ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन है आरपीएफ को लेकर के देख सकते हैं आप यहाँ पे फ्रेंड। तो इसमें फ्रेंड आपको सारे चीज नोटिफिकेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, क्या वैकेंसी डिटेल्स है, क्या क्वालिफिकेशन लगने वाला है। अभी तक इसमें फ्रेंड सिर्फ एक ही चीज है कि इसका अप्लाई का डेट जो कि क्लियर नहीं किया गया, जो कि आपको नोटिफिकेशन में भी देखने के लिए मिलेगा। आपको इसमें कि जोन देखने के लिए मिल जाएगा कि किस तरह का आपको जोन में सिलेक्शन होने वाला है, क्या आपको फ्रेंड रैंक चाहिए वो फ्रेंड आपको इसमें बताया गया है। जैसा मैंने फ्रेंड आपको सब इंस्पेक्टर को लेकर के बताया, graduate complete graduate pass out candidate form को फिलअप कर सकते हैं, और जो कि कांस्टेबल वाले कैंडिडेट यहाँ पे टेन पास आउट है तो फॉर्म को भर सकते हैं। कांस्टेबल को लेकर के फ्रेंड अठारह से पच्चीस साल चाहिए और सब इंस्पेक्टर को लेकर के 20 से 25 साल चाहिए। इसमें फ्रेंड देखेंगे कैटेगरी वाइज अगर आप चेक करेंगे तो S C S T O B C को लेकर के फ्रेंड यहाँ पे पाँच साल तीन साल का छूट है, जो फ्रेंड मैंने आपको पहले भी बताया। तो ये फ्रेंड इसका नोटिफिकेशन है, आप लोग को फ्रेंड जरूर इसको चेक कर लेना है अच्छी तरह से। इसमें हाइट के बारे में यहाँ पे फ्रेंड अगर देखेंगे जो अनरिजर्व हैं ओबीसी वाले हैं, मेल कैंडिडेट को एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर चाहिए और एससी एसटी को 160 सेंटीमीटर यहाँ पे देख सकते हैं हाइट चाहिए फ्रेंड। और फ्रेंड फीमेल कैंडिडेट के लिए फ्रेंड जो फिर यहाँ पे हाइट बताया गया है वो आपका एससी एसटी का एक सौ बावन है और यहाँ पे आपका जो कि ओबीसी अनरिजर्व को लेकर के 157 आपको यहाँ पे देखने के लिए फ्रेंड मिलता है। तो ये सब फ्रेंड इसमें बताया गया है। जो कि चेस्ट का फ्रेंड साइज है वो आपको जो कि अस्सी से पचासी सेंटीमीटर चाहिए, कैटेगरी वाइज अलग अलग है, तो आप यहाँ पे देख लेंगे अच्छी तरह से समझ में आपको आ जाएगा। और एस सी एस टी को लेकर के यहाँ पे छिहत्तर पॉइंट टू सेंटीमीटर चाहिए और फुला करके इक्यासी पॉइंट टू सेंटीमीटर चाहिए फ्रेंड, जो कि चेस्ट का साइज जो फ्रेंड मेल कैंडिडेट को लेकर के, फीमेल का फ्रेंड नहीं लगता है। एग्जाम टाइमिंग फ्रेंड आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा किस तरह से फ्रेंड आपका क्वेश्चन रहने वाला है, सब इंस्पेक्टर को लेकर के, कांस्टेबल को लेकर के कितना फ्रेंड आपका क्वेश्चन रहने वाला है, एक सौ बीस क्वेश्चन, एग्जाम टाइम नब्बे मिनट्स का फ्रेंड, जनरल से क्या क्वेश्चन आने वाला है जो कि फिफ्टी नंबर का, उसके बाद आपका पैंतीस नंबर का, फिर आपका जो कि आपका रीजनिंग से पैंतीस का। तो इस तरह से आपको फ्रेंड यहाँ पे एग्जाम इसमें होने वाला है। आपको फ्रेंड ये सारा चीज को फ्रेंड चेक कर लेना है अच्छी तरह से और अच्छी तरह से आपको प्रिपेयर करना है कि कैसे फ्रेंड आपको जो कि एग्जाम का तैयारी करना है और अच्छी तरह से आपको एग्जाम देना है। जो इसमें फ्रेंड आपका रनिंग होने वाला है सब इंस्पेक्टर को लेकर के फ्रेंड यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सोलह सौ मीटर रनिंग करना है छह मिनट तीस सेकंड में। सब इंस्पेक्टर फीमेल कैंडिडेट को जो फ्रेंड यहाँ पे रनिंग टाइम है वो फ्रेंड आपका जो कि यहाँ पे आठ सौ मीटर रनिंग करना है चार मिनट में। और यहाँ पे कांस्टेबल को लेकर के जो फ्रेंड यहाँ पे रनिंग है तो वो आपका जो है कि पांच मिनट पैंतालीस सेकंड में आपको फ्रेंड रनिंग करना है कांस्टेबल में। और आपका जो है कांस्टेबल फीमेल कैंडिडेट है तो उसको तीन मिनट चार सेकंड में आठ सौ मीटर रनिंग करना है। हाई जंप फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं, उसके बाद लॉन्ग जंप जो है फ्रेंड वो आपको देखने के लिए मिलता है, हाई जंप यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। सारा चीज फ्रेंड आपको कितना फीट आपको जो है कि लॉन्ग जंप करना है, कितना फीट जो है कि हाई जंप करना है, तो वो सारा यहाँ पे दिया गया है। आप नोटिफिकेशन को अगर देखेंगे तो आपको फ्रेंड अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। और अब मैं आप लोग को फ्रेंड रिकमेंड करता हूँ आप लोग एक बार जरूर नोटिफिकेशन को चेक कर लेंगे, अच्छी तरह से आपको सारा डिटेल्स फ्रेंड समझ में आ जाएगा। तो ये फ्रेंड इसका जो नोटिफिकेशन का फ्रेंड फुल डिटेल्स था। I hope कि आपको फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा। फ्रेंड वीडियो अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड एक लाइक करके बताएं, चैनल पे नहीं तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए friend thank you so much.